दिल्ली के मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल शराब घोटाले में एड के तीन समन के बाद भी जांच एजेंसी के समक्ष पेश नहीं हुए हैं। केजरिवाल ने इडी के समन का जवाब लिखित तौर पर देते हुए इस समन को गैर कानूनी तक बता दिया है। अब दिल्ली सरकार की मंत्री आतिशी मरलेना ने कहा है कि केजरिवाल को अगले दस दिनों में जेल में डाल दिया जाएगा। दिल्ली के लोगों के बच्चों को बहतर भविश्य देने के लिए काम करते रहेंगे। आतिशी ने आगे कहा, हम हर जगा सुन रहे हैं कि मनीश सिसोध्या, सत्येंद्र जैन और संजे सिंग के बाद अब अरविंद केजरिवाल को भी जेल में डालने की साजिश हो रही है। हमारे एक जानकार का वाटसाप मेंसे जाया, वो कहते हैं कि खबर मिल रही है कि आने वाले दस दिनों में केजरिवाल को भी गिरफतार कर लेंगे लेकिन मैं भारतिय जनता पार्टी के लोगों को दिल्ली वालों की तरफ से एक संदेश देना चाहती हो कि चाहे वो अरविं के चापों में से नेताओं के घर से पैसा निकलता है, गर्डियां, सोने के बिस्कुट, जमीन के कागज निकलते हैं। ये कैसा घोटाला, जिसमें आपके किसी मंत्री के यहां से भ्रष्टाचार का एक रुपया नहीं मिला। बता दे की ED के तीसरे समन पर अरविंद केजर के हाजर नहीं होने के बाद कई तरह के कयास लगाये जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि प्रवर्तन निदेशाले अब सीम अरविंद केजरिवाल को चोथा समन भी जारी कर सकता है। इस बीच आम आदमी पार्टी के कुछ हन्यनेता भी इस बात की आशनका जता चुके हैं कि अ अफ्तार करवाना चाहती है।